प्रथम शासक बप्पा रावन जिन्हें काल भोज के नाम से भी जाना जाता है। विश्व प्रसिद कुम्भल गड़ और चित्तोर गड़ का विजय स्तंब मुख्य हैं। इसी राजवंच में एक और महा प्रतापी राजा राणा सांगा हुए जिनका सामराज अफगानिस्तान तक पहला था। जिनका जीवन चरित्र शौरपूर्ण गाथाओं त्याग और बलिदान से भरा है। युद्ध के दौरान उनके शरीर पर असी घाव लगे थे जिन में एक आँख एक हाथ और एक पाउं बुरी तरह से जखनी होते हुए भी स्वाभिमान की रक्षा के लिए युद्ध में वे सदैव तत पर रहे। पराक्रम और बलिदान की इस गाथा में एक नाम पन्ना धाय भी है जोके गुर्जर जाती की धायमा थी जिन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे कर राना उदै सिंग की रक्षा की जिन के पुत्र महराना उरताप हुए महराना प्रताप का जन्म पाली जिले के अक्खे राज सोंगरा की पुत्री एवं महराना उदै सिंग की महरानी जैवंत कमर की कोक से विक्रम संबत 1597 में पर्थाद 9 मैं 1540 को पुम्त गढ़ दें गुआ बानल्यकाल चित्तोन गढ़ में गुजरा करीब 17 वर्ष की आयू में ही प्रताप का विवाह अजबंदे कमर के साथ हुआ सन 1560 में अक्खबर ने जब चित्तोन गढ़ पर आख्रमन किया तो मेवार के प्रमुक सरदारों और सेना नायकों के आग्रह पर महराना उदै सिंग ने चित्तोन गढ़ छोड़ दिया मुगलों के ब्रती उनमें घ्रणा के भाव चाक्रत हो गड़ी अपने देश, कुल, गौरव और मात्र भूमी की मर्यादा के लिए प्राण न्योचावर करने वाले योध्धाओं और लल्नाओं से प्रताप ने न केवल सीख ली बलके ये घटना उनके जीवन का आधार बन गई अपने पिता के साथ दुरगम पहड़ों में रहने के बाद प्रताप ने गोगुंदा में अपना पड़ाव कायम किया परवरी पंद्रा सो बहत्तर को महराना उदैसिंग का देहांत हुआ प्रताप की जेश्ठता और योग्यता को ध्यान में रखते हुए सरदारों ने उनको राजगदी पर आसीम किया होली के दिन उनका गोगुंदा में राज दिलक हुआ उस समय तक लगभग सभी राजाओं ने मुगल समराथ अकबर की अधिन का स्विकार कर ली थी एक मात्र महराना प्रताप ने अपना मस्तक अकबर के आगे नहीं जुकाया अपनी स्वाधीनता और सार्व भौमिकता के अधिकार को सर्वो परिमाना अपने द्रण निश्चय का परिणाम प्रताप अच्छी तरह जानते थे प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तयारी में जी जान से जुट गये 18 जून 1576 की सुबह हल्दी घाटी और खमनोर के मध एक मैदान में हैतिहासिक युद्ध हुआ जो बाद में रक्त तलाई के नाम से जाना गया महराना प्रताप की सेना गोगुंदा से हल्दी घाटी पहुँची जबके सेनापती मानसिंग के नित्रित्व में मुगल सेना ने हल्दी घाटी के ठीक नीचे मैदान में अपना मोचा जमाया मुगल सेना के हरावल दस्ते द्वारा घाटी में घुस बैट करने के प्रयास की प्रतिक्रिया स्वरू महराणा प्रताप की सेना मुगलों पर तूप पड़ी प्रताप के हरावल सेन्य दलों का नित्रित्व पठान हाकिम हां सूर कर रहे थे भीलू राना जो राना पूंजा के नाम से भी जाने जाते हैं उनके नित्रित्व में भील आधिवासनों में गोरिला पद्धकी से युद्ध करते हुए मुगलों के छक्के ठुडा दिये देखते ही देखते शाही सिना में खलबली मच गई रख्ट तलाई भोरों की डापों हाथियों की चिंधारों और तलबारों की जंकारों से युण जुटकी चारों तरफ हाहा कार मच गया युद्ध का घटना क्रम अचानक उस समय बदल गया जब प्रताप ने अपने घोड़े चेतक को एड़ लगा कर मान सिंग के हाथी पर चड़ा दिया और उस तर भाले से भरपूर बार किया मान सिंग हौदे में दुबग गया हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांक कट गई इस स्थिती को भाप कर महराना प्रताप के हमशकल सेनापती ज़ाला मान ने महराना प्रताप से आग्या लेकर उनका राज मुकुद धरन किया मुगल सेना जालामान को महराना प्रताब समझ कर उन पर तूप पड़ी जालामान शहीद हो गए उधर चेतक ने अपने स्वामी को पाँच किलोमिटर तक तीन टांगों पर ही लेकर एक बरसाती नाले को पाग किया उसके पश्चाद उसके प्राण पखेरू उड़ गए इस युद्ध से महराना प्रताब के मन पर गहरा प्रभाव पड़ा परिनाम स्वरूप उन्होंने मुगलों पर विजय प्राप्त करने तक राजसी ठाट बाट छोड़ने और पत्तों पर भूजन करने का प्रण लिया जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया महराना प्रताब ने अपना सैन्निबल बढ़ा कर सर्वप्रथम अरावली परवत की घाटियों में बसे दिवेर पर चड़ाई कर विजय प्राप्त की इसके बाद कुम्भल गड़ पर भी विजय प्राप्त की सिर्फ चित तौड़ गड़ को छोड़ कर सारे मेवान को अपने अधीन कर लिया कालान तर में महराना ने चावंड में अपनी राजधानी स्थापित की इस जन्वरी 1597 को राणा प्रताप ने मात्र 57 वर्ष की आयू में इस संसार से प्रयान किया हल्दी घाटी का युद्ध एक साम्प्रदाइक युद्ध ना होकर आत्म सम्मान मात्र भूमी की स्वतंत्रता वस्वाधीन ता का संगर्ष था इसका प्रमान ये है कि जहां पर अकबर की सेना के सेनापती जैपुर के राजा मानसिंग थे वहीं पर महराना प्रताप की सेना के सेनापती काबुल के हाकिम खांसूर थे महराना प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था जो आत्म सम्मान वदेश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा धधकता रहा और अंत में बुझकर भी उसने देश में ऐसा लौह भर दिया जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा प्रेरित किया